तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे कैसे आप जीमेल में आए हुए मैसेज को एक क्लिक में परमानेंट के लिए डिलीट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इसके लिए आपको क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है, जीमेल ऐप को ओपन नहीं करना है। वहाँ से आप डिलीट करने के बाद फ्रेंड्स वो मैसेज रह ही जाता है। तो चलिए मैं यहाँ से क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लिया हूँ और ओपन करने के बाद फ्रेंड्स आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा और इस पर आपको लिखना है यहाँ पे जीमेल, और यहाँ पे जीमेल लिखा हुआ है तो मैं यहाँ से जीमेल लिख करके सर्च कर देता हूँ। इसके बाद फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे आपको ये जीमेल यहाँ पे कॉर्नर में प्रोफाइल पे दिया हुआ है। आप यहाँ से जो भी ईमेल को सिलेक्ट करना चाहते हैं उस जीमेल को आप यहाँ से सिलेक्ट कर लें। तो मेरा जीमेल ऑलरेडी सिलेक्ट है। इसके बाद फ्रेंड्स क्या करना है आपको, यहाँ पे देखिए ये ऑप्शन दिखाई दे रहा है, ये जीमेल वाला, आपको इस पर क्लिक कर देना है जो सबसे ऊपर में है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा और ये जो है फ्रेंड्स यहाँ पे डेस्कटॉप साइड में इनेबल है। आपको यहाँ से थ्री डॉट पे क्लिक करना है और थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद देखिए फ्रेंड्स ये डेस्कटॉप साइड में चेक किया हुआ है, इसे आपको यहाँ पे चेक कर देना है, तभी आपको इंटरफेस ऐसा आएगा। अगर आप इसे यहाँ पे चेक नहीं करेंगे तो देखिए ये कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके मोबाइल में आएगा। मैं आपको एक बार करके दिखा देता हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स अभी जैसे मैंने यहाँ से डेस्कटॉप साइट को हटा दिया तो ये कुछ इस तरह का इंटरफेस आ गया, लेकिन आपको यहाँ से नीचे जाना है क्लिक करके और यहाँ पे जो डेस्कटॉप साइट है इसको आपको यहाँ से चेक कर देना है और चेक कर देने के बाद ये फिर से उसी तरह का इंटरफेस आ जाएगा जो आपको मोबाइल में पहले दिख रहा था। तो चलिए मैं इसे यहाँ से एक बार अपडेट कर देता हूँ। अगर आपको नहीं आता है डेस्कटॉप साइट करने के बाद सेम रह जाता है तो यहाँ पे एक अपडेट वाला ऑप्शन है, इस पर आपको यहाँ से क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद भी नहीं आया तो चलिए मैं इसे यहाँ से एक बार बैक कर लेता हूँ और बैक करने के बाद मैं दोबारा से इसे यहाँ से ओपन कर लेता हूँ और जब दोबारा से इसे ओपन करूँगा तो वो फ्रेंड्स आ जाएगा उसी तरह का डेस्कटॉप साइड में। तो देखिए ये डेस्कटॉप साइड में ओपन हो चुका है और इसी तरह से आपको ओपन कर लेना है। इसके बाद फ्रेंड्स आपको कोई भी चीज़ समझ में नहीं आता है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं, बस आप स्किप मत कीजिए और बिल्कुल ईजिली से देखिए और मैं सब कुछ आपको आसानी से बताऊंगा और आपको समझ में भी आ जाएगा। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे जितने भी मैसेज होंगे, प्राइमरी मैसेज, प्रमोशन, सोशल और अपडेट, जितने भी मैसेज होंगे ये प्राइमरी मैसेज है, ये प्रमोशन मैसेज है, जितने भी यहाँ पे ये सारे मैसेज दिखाई दे रहा है। और इसके बाद फ्रेंड्स नीचे की तरफ जब स्क्रॉल करेंगे ये बगल में जो है ये सोशल मैसेज है, कितने आपके मोबाइल में सोशल मैसेज है जीमेल में, और यहाँ पे अपडेट जो भी नया मैसेज आया हुआ है वो यहाँ पे दिखाई देगा आपको। इसके बाद फ्रेंड्स चलिए सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे सोशल मैसेज को डिलीट करके दिखाता हूँ। इसके लिए आपको क्या करना है फ्रेंड्स, यहाँ पे सोशल मैसेज वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। सोशल मैसेज वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे एक बॉक्स दिखाई दे रहा है, इस बॉक्स को आपको यहाँ से क्लिक करना है। इस बॉक्स को जैसे ही आप यहाँ से चेक कर देंगे तो फ्रेंड्स ये क्या है, यहाँ पे चेक हो जाएगा, लेकिन इसमें कोई मैसेज ही नहीं है, इसीलिए चेक नहीं हो रहा है क्योंकि सोशल में एक भी मैसेज नहीं है। एक मैसेज है जो कि यहाँ पे स्टार्ट मैसेज है। उससे पहले कुछ और पॉइंट है जो मैं आपको बता देता हूँ फ्रेंड्स। यहाँ पे देखिए ये सबसे नीचे में जो कॉन्टैक्ट का ऑप्शन है, कोई भी, चलिए मैं यहाँ से प्राइमरी वाले को यहाँ से टच करता हूँ और प्राइमरी वाले को टच करने के बाद देखिए इतना सारा मैसेज है मेरे मोबाइल में, दो मैसेज मी और मनीष बंसल करके लिखा हुआ है। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ से ये कॉन्टैक्ट वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे कोई भी मैसेज को क्लिक करके फ्रेंड्स जब आप कोई भी मैसेज को यहाँ से क्लिक करेंगे और यहाँ कॉन्टैक्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ से किसी को भी आपका कॉन्टैक्ट यहाँ पे ओपन हो जाएगा और किसी को भी आप एक क्लिक में यहाँ से सेंड कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स मैं यहाँ से बैक इसको कट कर देता हूँ और कट करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए ये एरो का निशान है यहाँ पे गोल वाला, इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे फ्रेंड्स तो देखिए यहाँ पे ये इसका मैसेज से रिलेटेड कोई भी टास्क होगा जो आपने अगर लिख के रखा होगा तो वो यहाँ पे दिखाई देगा, जो भी इसका टास्क है आप इसको यहाँ से ऐड कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स फिर से मैं इसको यहाँ से कट कर देता हूँ और मैं आपको पूरे डिटेल में बताऊँगा। आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है नोट्स का, ये वाला ऑप्शन, ये कीप नोट्स है फ्रेंड्स। आप कीप नोट्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो इस email ID में जितने भी आपने कीप नोट का यूज किया होगा वो आपको यहाँ पे दिखाई देगा। तो चलिए मैं यहाँ से कीप नोट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स जो जो मैंने यहाँ पे टेक ए नॉट का ऑप्शन है, तो जो जो मैंने यहाँ पे नॉट लिख करके लिखा है वो सब चीज़ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। और मैंने यहाँ पे बहुत सारे ये भी लिखा है, आधार कार्ड का पिन कोड करेक्शन करना है, मैंने जो जो नॉट में लिख के रखा हुआ है वो यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो और भी यहाँ बहुत कुछ नीचे लिखा हुआ है जो मैं आपको नहीं दिखाऊंगा सिक्योरिटी पर्पज़ से, वो मैंने कीप नोट में लिख के रखा है। तो ऐसे अगर आपने मोबाइल में जो भी कीप नोट में यूज किए होंगे वो आपको यहाँ पे दिखाई दे देगा। इसके बाद फ्रेंड्स मैं इसको यहाँ से हटा देता हूँ और हटाने के बाद ऊपर में आपको यहाँ पे कैलेंडर का ऑप्शन है, आप इस कैलेंडर पे क्लिक करके आप देख सकते हैं आज का तारीख और आज का डेट आपको यहाँ पे ये दिखा देगा। तो देखिए यहाँ पे दिखा रहा है जो आज का तारीख है, यहाँ पे 18 अप्रैल दिखा रहा है और यहाँ पे टाइम भी दिखा रहा है कि 11 बजने वाला है। यहाँ पे रेड वाला लाइन जो है 11 के तकरीबन में आने वाला है। तो मैं इसको भी यहाँ से कट कर देता हूँ, केवल आपको ये दिखा दिया कि यहाँ पे ये सब फैसिलिटी है। इसके बाद फ्रेंड्स चलिए मैं इसे यहाँ से डिलीट करना चाहता हूँ। तो डिलीट करने के लिए फ्रेंड्स इसको मैं यहाँ से पहले अनमार्क कर दिया और अनमार्क करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है आपको चेक का। तो जैसे आप इस चेक बॉक्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे ये दोनों ही मैसेज यहाँ से चेक हो जाएगा। तो इस दोनों मैसेज को मैं यहाँ से डिलीट नहीं करना चाहता हूँ फ्रेंड्स, इसीलिए मैं दोनों को अनमार्क कर दिया और ये प्रमोशन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ।
प्रमोशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद इतना सारा मैसेज है, इसको मैं आपको डिलीट करके दिखाऊंगा। तो इसको सेम ऐसे ही यहाँ पे चेक बॉक्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और ये सारा मैसेज यहाँ से चेक हो चुका है। और चेक होने के बाद फ्रेंड्स अगर कोई भी मैसेज इसमें ऐसा है जो आप डिलीट नहीं करना चाहते हैं और वो यहाँ पे मार्क हो चुका है तो आप उसको दोबारा से यहाँ से टच करके इसे अनमार्क कर सकते हैं। आपको फ्रेंड्स ध्यान से देख लेना, जो मैसेज ज़रूरत नहीं है उसी को डिलीट करना है, बाद में जो मैसेज ज़रूरत का है उसे डिलीट नहीं करना है और जो नहीं ज़रूरत का है उसे ही डिलीट करना है जिसका कोई ज़रूरत नहीं है। इसके बाद फ्रेंड्स देखिए मैंने यहाँ से सारे मार्क चेक कर लिया और चेक करने के बाद जो भी यहाँ पे मैसेज है एक बार मैं फिर से देख लिया तो मेरा यहाँ कोई भी ज़रूरत का मैसेज नहीं है। तो इसके बाद आपको यहाँ से डिलीट वाले ऑप्शन पे यहाँ से ये डिलीट वाला जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है इस पर क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे जो 43 कन्वर्सेशन मूव्ड टू ट्रेस हो चुका है और यहाँ पे ये डिलीट हो रहा है। और इस तरह से फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने एक क्लिक में इतने सारे मैसेज को यहाँ से डिलीट कर दिया। इसके बाद फ्रेंड्स एक मैसेज जो रह गया इसको मैंने अनमार्क किया हुआ था, इसको भी अगर आप डिलीट करना चाहते हैं तो फिर से यहाँ से टच करेंगे और डिलीट वाले ऑप्शन पे डिलीट कर देंगे। तो इस तरह से आपका मैसेज यहाँ पे परमानेंटली डिलीट हो जाएगा। यहाँ पे सोशल का ऑप्शन है, सोशल में एक ही मैसेज है जो कि स्टार्ट मैसेज है। और इसके बाद यहाँ पे अपडेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अपडेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो जो मैसेज है आपका आया हुआ, आप इस मैसेज को भी एक क्लिक में डिलीट कर सकते हैं। तो देखिए इतने सारे मैसेज है, तो चलिए मैं इसको भी आपको डिलीट करके दिखाता हूँ। इसके लिए आपको यहाँ से इस चेक बॉक्स वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। चेक बॉक्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स अगर आपको इसमें से लगता है कोई ऐसा मैसेज जो मुझे डिलीट नहीं करना है तो आप उसे यहाँ से अनमार्क कर सकते हैं। आप नीचे यहाँ पे देख लीजिए पूरा अच्छे तरीके से। और इसके बाद आपको यहाँ पे मैं पूरे तरह से देख लेता हूँ कोई मैसेज अगर ऐसा है जो मुझे नहीं डिलीट करना है तो मैं इसे यहाँ से ये अनमार्क कर देता हूँ। तो जो जो फाइल है मैं इसे यहाँ से अनमार्क कर देता हूँ। और आप इस तरह से आप भी अपने मैसेज को तसल्ली से देख लें, कोई जल्दबाजी ना करें। और इस तरह से जब सारा मैसेज आप यहाँ से अनमार्क कर देते हैं और जो ज़रूरत का मैसेज है वही डिलीट हो रहा है। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ से डिलीट वाले ऑप्शन पे यहाँ से जो ये डिलीट वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा है इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स ये जो मैसेज है यहाँ से सक्सेसफुली डिलीट हो जाएगा। तो देखिए मेरा जो मैसेज है यहाँ से डिलीट हो रहा है, यहाँ पे कन्वर्सेशन मूव्ड टू ट्रेस लिखा हुआ है। तो इस तरह से फ्रेंड्स आपका मैसेज यहाँ से डिलीट हो जाएगा। इसके बाद चलिए अब आपको बताते हैं ये मैसेज जो मैंने अभी तक जो डिलीट किया ये परमानेंट डिलीट नहीं हुआ है मेरे जीमेल आईडी से, ये एक दूसरा फाइल में चला जाता है। ये सिक्योरिटी पर्पज़ से होता है, इसलिए ऐसा होता है कि अगर आपने गलती से कोई मैसेज डिलीट कर दिया तो उसको आप अभी भी रिकवर कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स चलिए मैंने यहाँ पे इसे ये अपडेट का ऑप्शन है जो एरो वाला ऑप्शन है इस पर आपको क्लिक कर देना है तो वो अपडेट हो जाएगा।
इसके बाद फ्रेंड्स आपको ये नीचे की तरफ ऑप्शन जाना है, यहाँ पे स्टार्ट का ऑप्शन है। जो भी मैसेज को आपने यहाँ पे स्टार्ट करके रखा होगा इस पर क्लिक करेंगे और वो मैसेज आपको दिखाई देगा। तो यहाँ पे कोई भी स्टार्ट मैसेज नहीं है। यहाँ पे इसी तरह से जो भी मैसेज सेंड है, स्नूज्ड है, तो यहाँ पे जो जो मैसेज आपने सेंड किया ये यहाँ पे आ जाएगा। ड्राफ्ट्स का ऑप्शन है, जो भी मैसेज आपके ड्राफ्ट्स में होगा वो भी यहाँ दिखाई दे देगा। इसके बाद आपको यहाँ से मोर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। मोर वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स कोई इंपॉर्टेंट मैसेज अगर आपने रखा होगा तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके देख सकते हैं। तो देखिए मेरा एक मैसेज जो है मैंने यहाँ से इंपॉर्टेंट करके रखा है। अगर आपने किसी से कोई चैट किया हुआ है तो वो भी आपको यहाँ पे दिखाई दे देगा। तो मेरा कोई चैट मैसेज नहीं है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे शेड्यूल्ड है, ऑल मेल है, ऑल मेल को रहने देते हैं, स्पैम है। और इसके बाद नीचे में एक ऑप्शन है फ्रेंड्स ट्रेस का। तो चलिए इस सब मैसेज को मैं रहने देता हूँ और नीचे की तरफ यहाँ पे क्लिक करता हूँ। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ से जो ये ट्रेस मैसेज है इस मैसेज वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। ट्रेस मैसेज पे जब आप क्लिक करेंगे फ्रेंड्स तो आपने जितने भी मैसेज डिलीट किए हैं देखिए ये सारे मैसेज यहीं पे आ जाता है और यहाँ से डिलीट करने के बाद ही वो मैसेज परमानेंट डिलीट होता है। जितने भी सिस्टम होता है फ्रेंड्स ये आपके सिक्योरिटी के पर्पज़ से ऐसा होता है। हो सकता है आपने कोई गलती से मैसेज डिलीट कर दिया हो और आप उसको अभी भी रिकवर करना चाहते हैं तो इस मैसेज को आप यहाँ से रिकवर कर सकते हैं। तो चलिए मैंने समझ मान के चलिए कि मैंने कोई ऐसा मैसेज है जिसको मैंने गलती से यहाँ पे डिलीट कर दिया और इस मैसेज को मैं अब यहाँ से रिकवर करना चाहता हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे अमेजन पे इंडिया है। अगर इस मैसेज को मैं यहाँ से रिकवर करना चाहता हूँ तो इस पर चेक बॉक्स पे इसको क्लिक कर देंगे और चेक बॉक्स पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे ये वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा है आपको, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिखाई दे देगा। तो चलिए मैं यहाँ से जैसे आप यहाँ पे सोशल अपडेट और यहाँ पे प्रमोशन फॉर्म्स यहाँ पे जो भी है जिसमें भी आप इसको लाना चाहते हैं, जैसे आप सोशल में इसको फिर से रिमूव करना चाहते हैं तो आपको यहाँ से सोशल वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो कन्वर्सेशन मूव्ड टू सोशल, तो ये आपका जो है सोशल में फिर से ये मूव्ड हो चुका है। इसके बाद फ्रेंड्स अगर आपको कोई भी मैसेज अभी भी यहाँ से आपको रिमूव करना है या रिकवर करना है तो चलिए फ्रेंड्स जैसे ये ऊपर में फ्लिपकार्ट लिखा हुआ है इसको आपको यहाँ से टच कर लेना है और टच करने के बाद ये वाला ऑप्शन जो दिखाई दे रहा है इस पर आपको क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद चलिए यहाँ पे जिस भी फाइल में आपको इसे रिमूव करना है यहाँ से सोशल अपडेट फॉर्म्स या फिर प्रमोशन जिसमें करना है इस पर आपको यहाँ से क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद ये मैसेज जो है यहाँ से देखिए हट चुका है और ये उस सेक्शन में यहाँ से चला गया। इस तरह से फ्रेंड्स जब आपको कंफर्म हो गया कि ये सारे मैसेज अब मुझे यहाँ से परमानेंट के लिए डिलीट करना है और ये कोई भी मैसेज अब यहाँ से रिकवर नहीं होगा।
तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे ये बॉक्स वाला ऑप्शन ये दिखाई दे रहा है, इस बॉक्स वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। इस बॉक्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स ये सारा मैसेज आपका यहाँ से टिक हो जाएगा। अभी भी कोई ऑप्शन रह गया तो आप इसको दोबारा से भी अनमार्क कर सकते हैं और ये मैसेज यहाँ से डिलीट नहीं होगा। इसके बाद आपको यहाँ पे डिलीट फॉर एवर का ऑप्शन है, आप इस डिलीट फॉर एवर वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। डिलीट फॉर एवर वाले ऑप्शन पे जैसे ही क्लिक करेंगे फ्रेंड्स ये मैसेज आपका परमानेंटली आपके email ID से डिलीट हो जाएगा और ये मैसेज अब दोबारा से रिकवर नहीं हो पाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स ये सारा मैसेज मैंने यहाँ से डिलीट कर दिया। ये ट्रेस में जितने भी मैसेज था यहाँ से ये इस पर क्लिक करना है और डिलीट फॉर एवर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे देखिए ये सारा मैसेज इसीलिए डिलीट नहीं हुआ था कि यहाँ पे एक बार में पचासी मैसेज ला लेता है और यहाँ पे 53 मैसेज है। और यहाँ पे देखिए ये वाला जो यहाँ पे आपको दिखा रहा है कि सारा मैसेज मैंने डिलीट करने के बाद ये रह कैसे गया, तो यहाँ पे एक बार में पचास मैसेज लेता है। तब ये पचास मैसेज सिलेक्ट हो चुका है, लेकिन यहाँ पे अभी भी तिरपन मैसेज है, तो यहाँ पे तीन मैसेज अभी भी रह जाएगा। तो चलिए मैं डिलीट फॉर एवर वाले ऑप्शन पे यहाँ से फिर से क्लिक कर दिया और क्लिक करने के बाद अब देखते हैं हमारे मोबाइल में कितना मैसेज रह जाता है। तो यहाँ पे लोडिंग हो रहा है ऑप्शन, तो यहाँ से लोडिंग होने देता हूँ, थोड़ा सा टाइम लग रहा है। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे मेरे मोबाइल में इस हिसाब से ओनली तीन मैसेज रह गया है। तो देखिए यहाँ पे ग्रो डिजिस्ट फ़ोन पे और यहाँ पे एक दूसरा है जो कि ये मैसेज रह गया है। अगर आप इसको भी डिलीट करना चाहते हैं तो अब तीन मैसेज टोटल है। फिर से आप इस पर क्लिक करेंगे और डिलीट फॉर एवर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे और इस तरह से आपका जो यहाँ पे है ट्रेस एम्पैथी हो जाएगा। देखिए यहाँ पे एम्पैथी ट्रेस नाउ और यहाँ पे message that have been in trash more than thirty days will be automatic deleted. और यहाँ से फ्रेंड्स थर्टी दिन बाद ये मैसेज आपके मोबाइल में परमानेंटली डिलीट हो जाएगा। ऐसे अभी भी ये मैसेज को डिलीट कर रिकवर करना इतना आसान नहीं है और इसके बाद मुझे पता भी नहीं है कि आप ये थर्टी दिन जो लिखा हुआ है अभी इसको रिकवर कहाँ से करेंगे, लेकिन अभी ये मैसेज परमानेंटली आपके ईमेल से डिलीट हो चुका है। तो फ्रेंड्स इस तरह से आप इजीली से समझ गए होंगे, आपको कोई कन्फ्यूजन नहीं होगा। यहाँ पे ऑल मेल्स का ऑप्शन है, ऑल मेल्स पे क्लिक करके फिर से आप देख सकते हैं कि आपके मोबाइल में जो जो मैसेज आपने रखा है वो वो मैसेज यहाँ पे है जो स्टार करके मैंने रखा हुआ है, स्टार्ट मैसेज, ये सारे स्टार्ट मैसेज है। इसको भी आप डिलीट करना चाहते हैं तो इसको भी आप यहाँ से चेक मार्क पे क्लिक करके डिलीट कर सकते हैं एक क्लिक में, लेकिन ये मैसेज को मुझे डिलीट नहीं करना है। तो फ्रेंड्स उम्मीद है कि आपको ये मैसेज बिल्कुल ये वीडियो में आपको सब कुछ क्लियरली से समझ में आया होगा और आप अच्छे से समझ गए होंगे कि आपको ईमेल में आए हुए मैसेज को परमानेंट डिलीट कैसे करना है। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छी लगी है तो एक लाइक कर दीजिए। ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर bell icon को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो की notification आपको मिलती रहे। अगर आपको और कोई टॉपिक पे वीडियो चाहिए, कोई चीज़ नहीं समझ में आ रहा है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपके मैसेज कमेंट का रिप्लाई ज़रूर दूंगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।